हाय फ्रेंड्स, नमस्कार। आज हम बात करेंगे जीवन में अगर किसी भी तरीके का अगर संकट आए आपके ऊपर तो क्या सावधान रखें। ये तीन बातें आप जीवन में याद रखना, आपका संकट आसानी से हल हो जाएगा। हर इंसान के जीवन में संकट आता है, किसके जीवन में संकट नहीं आता है? हर इंसान के जीवन में परेशानियां आती है, किसके जीवन के इंसान के जीवन में परेशानियां नहीं आती है दोस्तों? क्या कोई ऐसे ही सफलता हासिल कर लेता है? क्या कोई ऐसे ही ऊंचाई के स्थान पर पहुंच जाता है? नहीं दोस्त, हर इंसान को संकटों का सामना करना पड़ता है, हर इंसान को मुसीबतों का सामना करना पड़ता है। लेकिन जो उन मुसीबतों का सामना डट के करता है और हिम्मत से करता है, वही आगे निकलता है। तो जब भी आपके जीवन में संकट आए, जबकि आपके जीवन में मुसीबत आए, तो ये तीन बातें आप जरूर याद रखना, आपका संकट बहुत ही इजी और बहुत ही सरल तरीके से निकल जाएगा। नंबर वन, मन मस्तिष्क को विचलित न होने दें। जब भी संकट आए तो अपने मन और अपने मस्तिष्क को शांत रखें। संकट के समय में लोग क्या करते हैं, उनका मन विचलित होता है, उनका मन भटकता है, उनका मन दुखी होता है। तो उस वक्त कोशिश करें कि अपने मन को शांत करें, अपने मस्तिष्क को शांत करें, अपने मस्तिष्क में ऐसे विचार ना आने दे, निराशावादी विचार ना आने दे, हमेशा पॉजिटिव रहे और कभी ऐसी गलत ख्याल अपने दिमाग में ना आने दे और अपने मन और मस्तिष्क को शांत रखे और उस शांत माहौल में सोचे कि आपको क्या करना है और आपको कैसे आगे बढ़ना है, इस मुश्किल की घड़ी को कैसे आपको पार पाना है। तो याद रखें जी। सेकंड, नकारात्मक विचार किसी भी परिस्थिति में ना आने दे आपके अंदर। अपन मानते हैं, जरूर मानते हैं कि संकट आता है तो तरह तरह के विचार अपने मन में आते हैं, तरह तरह की निराशा अपने मन में आती है। यहां तक कि जब संकट बड़ा होता है तो यहां तक कि ऐसे विचार भी आते हैं मन में, सुसाइड करने के विचार भी आते हैं, आते हैं बिल्कुल मेरे मन में भी आते हैं, आपके मन में भी आते हैं, सबके मन में आते हैं। अगर आप इंसान हैं तो आपके मन में अगर कोई संकट आए, कोई मुसीबत आई है, तो ऐसे विचार आपके मन में जरूर आएंगे और आपको लगेगा कि यार मैं क्या करूं। लेकिन उस वक्त शांत दिमाग से सोचना और कुछ भी निराशा और कुछ भी ऐसे नकारात्मक विचार अपने मन में बिल्कुल न लाना, हमेशा पॉजिटिव रहना, कहीं ना कहीं एक आशा की किरण अपने मन में जगाए रहना और वो आशा की किरण आपको जिंदगी में जरूर आगे ले जाएगी। थर्ड, मुश्किल समय में जल्दबाजी में फैसला ना लें। अक्सर लोग क्या करते हैं, जब उनके संकट के समय होता है, जब उनको मुश्किल का समय होता है ना, ऐसा मुश्किल का समय होता है, वो जल्दबाजी में फैसला लेते हैं, मैं ये कर लूं, मैं वो कर लूं, मैं ये कर लेता हूं। लेकिन नहीं दोस्तों, मुश्किल समय में आप सोचे कि आपको क्या करना है। अपने यार दोस्त, रिश्तेदार या फिर अपने घर या परिवार के साथ बैठे हैं, उनसे डिस्कस करें कि मेरा समय, मैं, मैं इस संकट में हूं, मुझे क्या करना चाहिए। यकीन मानिए दोस्तों, वो बहुत ही अच्छा सुझाव देंगे आप।
जब आप अपनी प्रॉब्लम अपने घर वालों के साथ शेयर करेंगे ना, तो वो आपको कहीं कोई ना कोई अच्छा सुझाव देंगे। आप मुश्किल समय में आप अकेले डिसीजन ना लें। अगर आप अकेले डिसीजन लेंगे तो उस वक्त आपका मन मस्तिष्क हो सकता है कि आप डाइवर्ट हो, आपके मन में ऐसे विचार आए तो आप गलत फैसला ले सकते हैं। इसीलिए अपने मन में अगर आपको कोई भी अगर मुश्किल समय पे फैसला लेना है तो अपने परिवार के साथ में, या फिर आपको कोई मेंटर हो, आपका गुरु हो, उसके साथ बैठ के फैसला लें। हो सकता है आपको एक अच्छा फैसला मिल जाए। अगर आप मुश्किल समय में आप स्वयं अगर कुछ फैसला ले सक-, लोगे, हो सकता है वो फैसला आपके ज़िंदगी के लिए बहुत ही खराब हो और आप आगे और मुश्किलों में फंस सकते हैं। तो याद रखें दोस्तों, जीवन में जब भी मुश्किल आए ये तीन बातें जरूर याद रखना, आपकी मुश्किलें आसानी से दूर हो जाएंगी। इसी के साथ आज यही, नमस्कार।